नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं और उपचुनाव का बिगुल बजते के साथ ही उम्मीदवारों का ऐलान हो चुका है। जहां एक तरफ 18 अक्टूबर से नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, जो कि 25 अक्टूबर तक चलेगी। लेकिन आज के दिन जहां हर जगह सरगर्मी बढ़ी हुई है और इसी बीच जीतनराम मांझी ने अपनी बहू दीपा मांझी को इमामगंज से चुनाव लड़ने का इशारा दे दिया, उसको उनको टिकट मिल चुका है। जो तस्वीरें आपकी स्क्रीन पे चल रही है आप वो भी देख सकते हैं, जहां पर हर जगह हर कोई तैयारी कर रहा था और इसी बीच चर्चाएं थी कि आखिरकार जीतनराम मांझी किसको टिकट देते हैं। NDA में शामिल है जीतनराम मांझी और एक सीट उनके खाते में आई है उपचुनाव के लिए। और हम की तरफ से आपको बता दें कि दीपा मांझी उम्मीदवार है जो कि इमामगंज से चुनाव लड़ेंगी और देखना होगा क्या जिस तरीके से इमामगंज की जनता जीतनराम मांझी को प्यार देती है, उसी तरीके से क्या उनकी बहू को भी प्यार मिलता है। अगर हम बात करें जीतनराम मांझी के बेटे की, यानी कि संतोष सुमन की, तो आपको बता दें वो भी सर बिहार सरकार के मंत्री है और उनकी ही पत्नी है दीपा मांझी। जहां पर चार सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, तरारी, रामगढ़, बेलागंज और इमामगंज। और इसी सीट पर आपको बता दें दीपा मांझी के सामने खड़े हैं प्रोफेसर खिलाफत हुसैन, जिनको पीके ने इस बार टिकट दी है और पीके ने 2 अक्टूबर को जन सुराज पार्टी का ऐलान कर दिया था और ये कहा था कि हम भी चार सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। तो ये पूरा मुकाबला त्रिकोणीय हो चुका है, जहां पर एक तरफ महागठबंधन है, दूसरी तरफ NDA है, तो तीसरी तरफ प्रशांत किशोर ने पूरा माहौल बदल दिया है। जीतनराम मांझी ने तो टिकट दे दिया है, अब देखना होगा कि इमामगंज की जनता क्या दीपा मांझी को चुनाव जितवाती है। बिगुल बज चुका है, तेरह नवंबर को इन चारों सीटों पर वोटिंग की जाएगी और सबको इंतज़ार रहेगा कि आखिरकार ये चारों सीटें किस किस पार्टी के पास जाती है। NDA भी पूरी तैयारी में लगी हुई है, दूसरी तरफ राजद ने भी अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा कर दी है, तो तीसरी तरफ जन सुराज पार्टी भी इस बार मैदान में है। ये त्रिकोणीय मुकाबला कितना दिलचस्प होगा और प्रशांत किशोर के आने से किस तरीके से समीकरण बदलेंगे। आपको बता दें कि इमामगंज की अगर हम बात करें तो जीतनराम मांझी का क्षेत्र भी है और गया के सांसद है जीतनराम मांझी, उन्होंने अपनी बहू दीपा मांझी को ये जिम्मेदारी दी है कि जनता के बीच जाए, जनता की उम्मीदों पर खड़े रहे और जनता दीपा मांझी को ज़रूर से ज़रूर जिताए, क्योंकि हर तरफ चुनावी प्रक्रिया चल रही है। नॉमिनेशन का आखिरी दिन 25 अक्टूबर है। अब देखना होगा जैसे जैसे दिन सामने आते हैं, दिन करीब आते हैं, तो क्या कुछ होता है। बने रहे हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।